ग्वालियर में गहने कैस चोरी के बाद अब अंडा भी चोरी होने लगा है सहर के मुरार चावनी में फोजियों के लिए सप्लाई होने वाले 4,000 अंडे एक आटो ड्राइवर चोरी कर लेगया ठेकेदार ने अंडे मुरार चावनी में भेजने के लिए आटो में लोट कराए इसके बाद वे बाइक से पीछे पीछे चल रहा था कुछ दूरी पर ट्रैफिक में आटो ड्राइवर ठेकेदार को चक्मा देकर अंडे चोरी कर ले गया घटना थाटीपुर से मुरार चावनी की बीच की है ठेकेदार ने आटो को काफी तलासा लेकिन पता नहीं चला इसके ठेकेदार ने पुलिस से सिकायत की है पुलिस ने सिकायत पर आटो चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर उसकी तलास सुरू कर दी है मुरार छेत्र के सैन छावनी मैस में खार्दिशा मगरी सप्लाई करने वाले ठेकेदार धोली बुगा का पुल निवासी निजामुद्दीन खान ने रविवार को बाजार से 4000 अंडे ओर दे कर खरीदे थे उन्हें मुरार छावनी तक पहुचाने के लिए उसने किराय पर एक लोडिंग आटो की थी ठेकेदार ने उन अंडो को आटो में रखवा दिया था इसके बाद वह अपने वाहन पर सवार होकर लोडिंग आटो से आगे निकल गया था इसी दोरान आटो चालक ने मौका ताड कर अंडे से भरा आटो किसी दूसरे रास्ते पर डाल दिया और चकमा दे कर भाग निकला जब आटो चालक मुरार छावनी नहीं पहुचा तो ठेकेदार ने आटो और उसके चालक को काफी देर तक तलास किया लेकिन उसका कहीं भी पता नहीं चला तो पीडित ठेकेदार ने मुरार थाने पहुचकर आरोपी आटो चालक के खिलाफ चोरी के धाराओं में प्रेकरन दर्च कर आया है ठेकेदार की सिकायत के बाद पुलिस ने जास सुरू की तो आरोपी की आटो के रजिस्ट्रेशन नंबर से आरोपी की पहचान मुके सर्मानिवासी मुरार के रूप में हुई है फिलाल आरोपी आटो चालक गाड़ी सहिद फरार बताया जा रहा है और पुलिस उसकी सरगर्मी से तलास कर रही है इस मामले में ASP क्राइम राजिस दंडौतिया का कहना है कि सैन छावनी मैस में अंडे सप्लाई करने वाले एक ठेकेदार ने 4000 अंडे और सब्जियां खरी दी थी जिसके लिए ठेकेदार ने दो आटो किराय पर किये थे ठेकेदार एक आटो में सबजी और दूसरी आटो में अंडे लोट करा कर सप्लाई देने जा रहा था इसे भी चालक अंडो से भरा आटो लेकर फरार हो गया है ठेकेदार की सिकात पर मावला दर्च कर लिया गया है इसमें थाना मुरार में चोरी किया फायर रेस्टर्ट कर ली गई है और इसमें चुकि वह आरूपी नामजद है जल्दी उसके ग्रप्तर के जाकर रिकवरी की जाएगी